हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल tec civil में। दोस्तों ये वीडियो खासकर कुछ सब्सक्राइबर ने मेरे सवाल किया था कि सर septic tank के बारे में बताइए कि septic tank जब हम बनाना शुरू करते हैं, फ्लोर उसका जो है septic tank का वो कैसे बनाया जाए, उसमें पीसीसी किया जाए या rcc का काम किया जाए। तो खासकर मैं ये वीडियो उन्हीं के डिमांड पर बना रहा हूँ। दोस्तों वीडियो एंड तक देखिएगा ताकि आपको पूरी बात समझ में आ सके। दोस्तों जैसा कि यहाँ आप देख रहे हैं कि ये septic tank का जो गड्ढा है, ये हमने करीब अपना जो ये आपको दीवार दिख रही है, दीवार के यानी फ्लोर लेवल से ग्राउंड लेवल से छः फीट नीचे गए हुए हैं। तो छः फीट नीचे जाने के बाद छः इंच का और यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं पहले ईंट का टुकड़ा वहाँ डाल के उसको अच्छे से दुरमुट से कंपैक्ट किया गया है, कुटाई की गई है। उसके बाद इस पे पीसीसी का मसाला डाला जा रहा है। पीसीसी मसाला डालने के बाद फिर आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर यहाँ पे सरिया बांधा गया है। सरिया 10 एम एम का या 12 एम एम का आप ले सकते हैं और सिंगल जाल में सरिया दिया गया है। नीचे जो सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग है, यानी कि जो बॉक्स बन रहा है सरिया एक से दूसरे, एक सरिया से जो दूसरे सरिया के बीच की दूरी है आपको पाँच से छः इंच की रखनी है, उससे ज़्यादा नहीं रखनी है। और वही सरिया आप देख सकते हैं कि दोनों साइड ये ऊपर उठा हुआ है यहाँ पे लैपिंग के लिए, यानी कि rcc दीवार वहाँ पे बनाई जाएगी अब आगे। तो यही जो नीचे आप सरिया बिछाएंगे इसी को एल मोड़ के आप ऊपर उठा देंगे चारों साइड से। चारों साइड आपकी दीवार आनी है तो चारों साइड से यही सरिया उठ जाएगी। दोस्तों अगर इस तरीके से आप काम करेंगे तो आपका septic tank पूरी ज़िंदगी कभी भी लीकेज की समस्या उसमें नहीं रहेगी। आप ऐसा septic tank अपने पार्किंग में बना सकते हैं जिससे अगर इस पे गाड़ियाँ लगती हैं, आदमी मूव करता है, गाड़ियाँ मूव करती है, तो उसको कहीं पे उसको धंसने का या टूटने का चांस नहीं रहेगा। दोस्तों अगर मान लीजिए कि आपके एरिया में वाटर टेबल है, यानी कि वाटर लेवल जिसको बोला जाता है कि हमारे ज़मीन में काफ़ी ऊपर है, तो उस जगह भी आपको यही सेम काम करना है। अगर आप सिर्फ वहाँ पे पीसीसी कर देंगे तो पानी हो सकता है कि आपके फ्लोर से वहाँ से लीकेज होके ऊपर आ सके, क्योंकि वहाँ पे वाटर लेवल आपका ज़्यादा ऊपर है। अब यहाँ भी ज़्यादा ऊपर था, इसलिए हमने क्या किया, पहले इसको rcc जाल बिछा के अच्छे से इसकी ढलाई कर रहे हैं। ढलाई करने से क्या होगा कि हमारा वाटर लेवल इसमें, यानी कि वाटर कभी भी लीकेज नहीं होगा, ऊपर नहीं आएगा, वाटर खींचेगा नहीं है। तो इसलिए आपको प्रॉपर क्या करना है, पहले ईंट की कुटाई करनी है, फिर उसको पीसीसी करना है एक दो तीन के मसाले से, और फिर उसके बाद आपको जाल बांधना है। ये दस या बारह एम एम सरिया के जाल बांध के उसी सरिया को ऊपर उठाना है। जैसे आप चारों साइड देख रहे हैं कि ये जाल उठाया गया है। और फिर इसको आप देख सकते हैं कि एक एक डेढ़ तीन रेशियो का जो मसाला यानी एम ट्वेंटी ग्रेड का मसाला है उससे इसकी ढलाई की जा रही है। दोस्तों ऐसे मैं दिखा दूँ तो ये जो है आप टैंक जो देख रहे हैं ये बीस फीट लंबा है और इसकी जो गहराई है ये छः फीट रखी जा रही है और इसकी चौड़ाई भी जो है वो सात फीट की रखी गई है। तो इतना बड़ा टैंक हम बना रहे हैं, इसमें हम दो तीन पार्टीशन देंगे। दो पार्टीशन हमारा मेन जो होगा वेस्ट मटेरियल के होगा और तीसरा जो होगा हमारा पानी का होगा, यानी वेस्ट वाटर पानी जो होता है उसका। पानी से फिर हम क्या करेंगे, एक लाइन आउटलेट निकाल देंगे जिससे कि साफ़ सफाई में दिक्कत नहीं होगी और नाले में भी वो जा सकता है। तो यहाँ सबसे पहले दोस्तों डिपेंड क्या करता है कि आप RCC टैंक यानी अगर आप बनाना चाह रहे हैं या फिर septic tank आप बना रहे हैं तो आप बना कहाँ रहे हैं। अगर आप पार्किंग बना रहे हैं तो आपको देखिए गाड़ी आएगी, उस पर लोड लगेगा। अगर आप मान लीजिए कि आपका वाटर लेवल ऊपर है तो फिर अगर आपका वाटर लेवल ऊपर है, अगर आप पार्किंग में बना रहे हैं तो आपको RCC की दीवार उसमें ज़रूर देनी है। जैसे आप यहाँ देख रहे हैं कि बाहर बाहर से आउटर से हमने brickwork चार इंच का किया है और अंदर वही जो सरिया हमारा उठ रहा था उसी को लैपिंग करके हम पूरा छः फीट ऊपर उठा लिए हैं, जहाँ पे अब हमारा ऊपर इसके ऊपर स्लैब डल जाएगा। septic tank का स्लैब हम डाल देंगे, उसको बंद कर देंगे। तो ये अंदर से आपको यहाँ पे सरिया देख रहे हैं, अब इसकी ढलाई कर दी जाएगी और बाहर से हम brickwork का यहाँ पे वाल दे दिए हैं। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आपका septic tank बना रहे हैं पार्किंग में या फिर आपका वहाँ पे पानी का लेवल ऊपर है तो आपको आर RCC वाल ज़रूर बनानी है। और दोस्तों नीचे आपको पीसीसी के ऊपर फिर से सरिया का जाल दे के उसको ढलाई करके यानी कि RCC के फ्लोर बना के तब उस पर अपना काम करना है। अब यहाँ देख सकते हैं कि जो हम पहले साइड साइड में brickwork कर दिए हैं चार इंच का, फिर उसके अंदर चार इंच का हम यहाँ पे ढलाई करने वाले हैं। तो उसके लिए मसाला बनाया जा रहा है। इसमें आप देख सकते हैं कि waterproofing chemical doctor Fixit का एक सौ एक एल डब्ल्यू प्लस हम यूज कर रहे हैं। अब ये देख सकते हैं आपकी जो अंदर से यहाँ पे अब मसाला डाला जा रहा है, इसकी शटरिंग की गई है। तो उसमें प्रॉपर यहाँ देख रहे हैं आपकी वाइब्रेटर चलाया जा रहा है, वाइब्रेटर से उसको कम्पैक्ट किया जा रहा है। दोस्तों वाइब्रेटर चलाना और आप देख सकते हैं कि दीवार और यहाँ सरिया के बीच में आपको ये सफ़ेद सफ़ेद कवर ब्लॉक दिखाई दे रहा है जो कि पच्चीस एम एम का है। तो ये कवर ब्लॉक लगाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि तब जाके वो आपके दीवार और सरिया के बीच में मसाला जाएगा, जिससे क्या होगा कि कोई उसमें गैप नहीं बनेगा, वॉइड नहीं बनेगा, तो वहाँ पे पानी का लीकेज होने का चांस नहीं रहेगा। और वाइब्रेटर चलाने से जितना भी मसाला है प्रॉपर कॉम्पैक्ट होकर नीचे तक बैठ जाएगा, जिससे कहीं भी गैप नहीं रहेगा। अगर गैप रह गया तो मान लीजिए कि ईंट तो पानी ऑब्जर्व करता है, साइड साइड से अगर पानी लगता है टैंक के किनारे तो पानी ऑब्जर्व करेगा और वो धीरे धीरे आपके टंकी में आने लगेगा, तो जिससे पानी आपका भरा रहेगा, जिससे समस्या ये होगी कि आपको बार बार सफाई करना पड़ेगा और बहुत जल्दी आपका टैंक भर जाएगा। तो इसलिए आपको करना क्या है कि प्रॉपर वाइब्रेटर चलाना है, कवर ब्लॉक लगाना है और उसको अच्छे से ढलाई करनी है। उसके बाद आप इसमें पार्टीशन दे सकते हैं।